तो फ्रेंच आज के इस वीडियो में आपके साथ मेरी नवसरी में आए वे कुछ नए प्लान्स शेयर करने वारी हूँ और कुछ जो आउट ओस्टॉक हो गये थे पहले जो बहुत जादा सबके विश्ट लिस्ट में थे बट कुछ लोगों को नहीं मिल पाए थे क्योंकि हूँ तो बहुत जल्दी में वह भी जो है अपडेट कर दूंगी और फिर भी आप लोगों अगर चाहो तो स्क्रीन शॉट लेकर भी मुझे सेंड कर सकते हो वाट्स अप नंबर पर जल्दी से वीडियो स्टाट करते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से प्लांस नए आए ह कोशिश कर रही हूँ पॉपगेट करने पर लगाया हुआ है वह भी आ जाएगा पर अभी के लिए मेरे पास परपल वाले हैं क्योंकि बहुत साइलों को पिछली बार परपल वाले सेंड पेपर वाइन से नहीं मिल पायते और परपल इस टाइम बहुत अच्छी हो यह स्नो फ्लेक्स या डाइमन बुष्ट प्लांट जो की वाइट पॉन सीटिया के नाम से भी बुलाया जाता है लेकिन यह वाइट पॉन सीटिया नहीं होता है रिफ्रेंस के लिए मैं इमेज अटाइस कर दूंगी आप चेक कर लेना इस पार जो साइज है क्योंकि ज्य में है यह चाइनीज लैंटन जो की पिछली बार बहुत सा लोग की दिमांद थी कि आप येलो लेके आओ तो अभी मैं येलो लेके आई हूं और यह सब प्लांट से हम देख सकतो काफी ही मैश्यों प्लांट से और इसका रूप्राइज है वह है 250 रूपीज यहां पर रेड है वह है 200 रूपीज 200 रूपीज में आप जो औरेंज वाला होता है टाइगर वाला वह ले सकते हूं पर उसका साइज भी आप देख सकते कि काफी ही बड़ा है यह बड़े साइज के पॉली बैग में लगा हूँ प्लांट है फिर नेक्स जो बहुत डिमांडेट प्लांट है तो टैकसस सेज अभी मैं फिर फिर लेके आई हूँ टैकसस सेज के मेरे पासੰ दो तरह के प्लांट है इस साइज के पॉली बैग में लगी हूझ प्लांट है उनका प्राइज है वह है policeman 150 का लेकिन वह सिर्फ मेरे पास एक बचा हुआ है और यह वाला जो साइज है यह मे और इनका प्राइज है वह है 150 रूपीज में यहां से बाए कर सकते हो कलर वाइट है और रेड है यहां पर देख सकते हो इनमेंगे बड्स आ रखी है यह पिर यहां पर नेक्स्ट प्लांट है चोटे से poly bag में लगाऊओ प्लांट है लेकिन प्लांट काफी ज़्यादा थॉल है और यह जो है कलम वाला है मतलब कटिंग से गरो किया हुआ है फिन नेक्स्ट सबसे ज्यादा डिमांडेट प्लांट जो था वो है ब्लू क्लस्टर वाइन और ब्लू क्लस्टर वाइन का आप साइस देख सकते हो इस तरीके के पॉली बैक में लगा हुआ प्लांट है सभी में अच्छी सी प्लांडिंग आ रखी है और इसका जो प्राइज है वह है 200 रूपीज 200 रूपीज का है क्योंकि पिछली बार जो प्लांट थे वह थोड़े छोटे थे प्रिस टाइम मैं सारे अच्छे बैच्छों से प्लांट लेके आई हूं और जो सबका प्राइज है वह है 200 रूपीज फिर यह नॉन वैरिकेटेड बेबी सं रोस है जि मुझे बाहर बेजना है लाबाद वाले लोग तो ऐसे पॉट के साथ ले सकते लेकिन जो लोगों को शिप करना पड़ेगा मुझे तो उनके लिए मतलब पॉट तो मुझे हटाना ही पड़ेगा नहीं तो आपका कोरियर चार्जिस बढ़ जाएंगे तो यह मैंने सुचा व फ्लारिंग करते हुए मैच्योर से प्लांट आपको यहां से मिल जाएंगे तो यह 150 रुपीज के सभी में फ्लारिंग आ रखी है फिर नेक्स्ट सबसे डिमांडेट प्लांट था पिछली बार जो आट ऑफ स्टॉक हुआ था येलो फ्लैक्स जो की एक बर्मिनेंट प्लां आप देख सकते हो एक और दिखाना चाहूंगी इसमें सीट बनते हैं तो यह आप सीट से अराम से प्लांट नेक्स प्लांट जो कि बहुत ही सुन्दर लगता है आई जोरा के तरीके से ब्लूम चाते हैं पर देखने में कम मिलता है वह यह यह पनामा रोज और पनामा रोस ह है उसका प्राइज है 180 रुपीज इसका प्राइज है और यह बहुत ज्यादा डिमान की ती वह प्लांट है यह फिर येलो वाला है या फिर गोल्डन पैंडा भी बोलते हैं तो यह सारे प्लांट है और यह भी सारे अच्छे से इस्टाबलिश प्लांट है जिन में प्लारिंग आ रही है कुछ प्लारिंग नहीं आने वाली है और इसका प्लाइज है वह है 150 रुपीज फिर यहां पर एक बहुती रेर वेराइटी है हिबिस्कुस का रिफ्रेंस के लिए मैं इमेज अटाच कर दूंगी तो यह प्लांट मे पास टोटल पांच है और उनका प्लाइज है वह है 250 रुपीज रेफरेंस के लिए मैं इमेज अटाच कर दूंगी बहुत सुन्दल यह लगता है इनकी जो लीवस होती वह भी बहुत वैलवेटी सी होती है बहुत ब्यूट लगता है यहां पर यह प्लांट आप देख रहे देखने मनता है इसका प्राइज है वह है 150 रुपीज फिर मैं इस बार सिंदूर का प्लांट लेके आई हूँ क्योंकि बहुत सुन्दल लगता है और प्लांट भी इसके यूस्पुल होते है क्योंकि जो इसमें कलर निकलता है सिंदूर वाला तो वह इक दम और गयानिक होत प्लांट का प्राइज है और यह है येलो डबल पेटल वाला इसकी भी रेफ्रेंस के लिए मैं पेक अटैस कर दूंगी आप चेक कर लेना प्लांट का साइज अब देख सकतों उस तरीके के साइज में है सम मेरे से जैसे हुआ मैंने लगा जिए सीट से मैंने खुदी ग्रो है वह तो मैंने कैटलोग में डाली रखा है और यह मैं तीन ही अरेंज कर पाई हूं फिर नेक्स्ट गर्मियों का बहुत सुन्दर प्लांट है लोरो पैटलम या फिर चाइनीज फ्रिंच और इसका प्लांट का साइज आप देख सकते हो काफी बड़े साइज के पॉली बै साइज है और यह सारे के सारे येलो वाले हैं और सभी में ग्राफ्टिंग है यहां पर आप देख सकते हो काफी ज्यादा मैच्छी हो रहे है यहां पर यहां पर यह गोल्डन कंद्राज फिर से मैं लेके आई हूं कुछ ही प्लांस है ज्यादा तो नहीं है इसके और इसका पर है वेरिगेटेट जेट प्लांट और इनका प्राइज है वह है 100 रुपीज फिन एक प्लांट जो कि नया है वह है यह फिलोडेंडरोन आटम्स और इसका प्राइज है वह है 150 रुपीज पॉर्टेट प्लांट का फिन एक प्लांट जो कि इस बार स्टॉक में आए वह है यह मालती बेल या फिर मालती लता जिसमें बहुती खूबसूरा से वाइट कलर के खुश्बूदार पूल खिलते हैं और बहुती बड़ा और मैच्च्योर यह प्लांट हैं और दो प्लांट है मेरे पास और दोनों इतने मैच्योरे की पॉलिवैक्स इनके रूर्स बाहर जान या फिर फिर लेंटाना और यह आप देख सकते हो कि काफी मैच्छुर प्लांस है और सब इसी तरीके से पॉली बैग में लगे वे प्लांस है तो इस बार जो है परपल वाला क्योंकि लास्टाइम खतम हुआ था तो मैंने परपल वाला ही लेकर आई हूं और इसका प्राइज से बाहर निकल लिए तो मतलब काफी ज्यादा स्टैबलेश है और छोटे पॉली बैग में बनेते ग्रों किया है इसका जो प्राइज है वह है 150 फिर और जो नेक्स प्रांट है नया वह है यह थन बजिया ग्रैंडी फ्लोरा और यह वाला बहुत ज्यादा पिछली बार लगा हुआ है तो यह पी काफी अच्छा मैच्छी और सा फ्लारिंग कर रहे हैं कि सभी प्लांट और इसका जो प्राइज है वह है 200 फिर यह थन बजिया मैसोरिस है वह सहलों ने पूछा था इसके आपने साइज से साइज नहीं दिखाया था पिछली वीडियो में तो इसक प्लांट लास्ट टाइम आउट ऑफ स्टॉक हो गया था और फिर मैं अभी दुबारा से लाई हूं तो दो प्लांट ही है मेरे पास अभी यह इसका जो प्राइस है यह वन ट्वेंटी है और यह जो कॉली लीफ स्पॉंसिट है इसका भी प्राइस वन ट्वेंटी